इस बार क्या सोचा है? क्या लगाओगे?
आ, सोच रहा हूँ इस बार मटर लगाऊँ।
पर दो साल पहले जब मटर लगाई थी तब पता है ना क्या हुआ था?
हाँ हाँ याद है, आधी मटर खराब हो गई थी, लेकिन तब तो उसमें कीड़ा लग गया था ना। इस बार मैं ध्यान रखूँगा।
ठीक है, और फिर करोगे क्या इतनी सारी मटर का?
matar pulao बनाएँगे और भरपेट क्या, जी भर खाएँगे और क्या। <laughs>
<laughs> राम की बात सुनकर उसकी पत्नी नंदिनी भी हंस दी। सर्दी का मौसम आने वाला था तो इस बार राम ने तय किया कि वो अपने खेतों में मटर लगाएगा। उसने बड़ी मेहनत से खेत को तैयार किया और मटर के बीज भी बो दिए। कुछ दिनों बाद पहले पौधे आए और फिर उन पर हरी हरी मटर लगनी भी शुरू हो गई। हर गुजरते दिन के साथ अपनी भरी पूरी फ़सल को देखकर राम फूला नहीं समा रहा था।
नंदिनी, ओ नंदिनी, चलो जरा, तुम्हें कुछ दिखाना है।
पर अभी बहुत काम है।
अरे ये काम तो होते रहेंगे, तुम चलो मेरे साथ।
इतना कहकर राम ने नंदिनी का हाथ पकड़ा और उसे लेकर सीधा अपने खेत पहुँचा। खेत देखकर नंदिनी के चेहरे पर भी मुस्कान आ गई। पूरा खेत हरी भरी मटरों से भरा हुआ था।
ऊपर वाले की कृपा से बहुत बढ़िया फ़सल हुई है इस बार। तुम देखना नंदिनी, इस बार खूब अच्छे पैसे मिलेंगे इन मटरों के। मैंने सोच लिया है, पैसे आते ही सबसे पहले घर की छत सुधरवाऊँगा। अब और कोई खर्चा है क्या?
हाँ है ना, एक बढ़िया सी साड़ी भी दिला देना मुझे।
<laughs> हाँ हाँ ले लेना, एक नहीं तुम दो साड़ियाँ ले लेना इस बार तो। अब खुश?
हाँ जी, बहुत खुश। मटर की बढ़िया फ़सल देखकर दोनों पति पत्नी सपने संजोने लगे। दूसरी तरफ़ पूरे गाँव में भी ये खबर फैल चुकी थी कि इस बार राम की फ़सल बहुत बढ़िया हुई है। और फिर एक दिन राम के घर के बाहर एक चमचमाती कार आकर रुकी और कार से उतरा इलाके का विधायक राम अवतार सिंह।
अरे विधायक जी, आप राम राम। राम राम भाई, कैसे हो? ऊपर वाले की कृपा है विधायक जी। हम्म, कृपा तो वाकई बहुत हुई है तुम पर। मैंने सुना है इस बार तुम्हारी मटर की फ़सल बहुत अच्छी हुई है। हाँ विधायक जी, सब भगवान की दया है। तो क्या सोचा है, किसे बेचोगे अपनी मटर? अभी तो कुछ ऐसा सोचा नहीं है विधायक जी, जहाँ सही दाम मिल जाएगा वहीं दे दूँगा। अरे तो हम काय के लिए हैं, हमको दे दो अपनी सारी मटर, हम पूरे पंद्रह रुपए देंगे तुम्हें एक किलो के। पर शहर में तो इस बार पच्चीस से तीस रुपए किलो बिक रही है मटर। देखो राम, मटर है, गेहूँ नहीं, जो कई महीने संभाल लोगे। दो दिन बाद सूखने लगेगी सारी की सारी। मेरे पास स्टोरेज की सुविधा है, मैं तुम्हारी सारी मटर खरीद लूँगा हाथों हाथ। ठीक है विधायक जी, मैं मैं आपको शाम तक बताता हूँ।
राम को दुविधा में छोड़कर विधायक वहाँ से चला गया और फिर उसके जाने के बाद
क्या करूँ नंदिनी? कुछ समझ नहीं आ रहा।
ये विधायक हम गरीब किसानों का हमेशा फ़ायदा उठाता है। हमसे कम पैसों में फ़सल खरीदकर शहर में ऊँचे दामों पर बेचता है। मेरी मानो तो आपको कुछ और लोगों से भी बात करनी चाहिए।
इतना आसान नहीं है नंदिनी। रामावतार की मर्ज़ी के बगैर कोई व्यापारी मेरी मटर नहीं लेगा। उससे कोई बैर नहीं लेना चाहता। और मुझे डर इस बात का है कि अगर सारी मटर यहीं सड़ गई तो एक पैसा नहीं मिलेगा।
हाँ अच्छा तो फिर क्या कर सकते हैं?
हम्म विधायक जी की नज़र हमारी फ़सल पर है तो बेचनी तो उसे ही पड़ेगी। अच्छा सुनो, अब खाने में क्या बनाया है?
गर्मा गर्म मटर पुलाव है जी।
अरे वाह तो जल्दी से ले आओ फिर, बड़ी भूख लगी है।
पिछली बार राम ने अपने खेत में धान बोए थे और उस बार भी उसकी फ़सल अच्छी हुई थी तो घर में चावलों की कमी नहीं थी। और जब इस बार मटर आई तो नंदिनी ने सबसे पहले मटर पुलाव बनाकर ही राम को खिलाया, क्योंकि मटर पुलाव राम को बेहद पसंद भी था। जब राम और नंदिनी खाना खा रहे थे, तभी उन्हें बाहर से शोर सुनाई दिया। लोगों के चीखने चिल्लाने की आवाज़ें आ रही थी। दोनों ने फ़ौरन बाहर निकलकर देखा तो पूरा गाँव जल रहा था। आग बहुत बढ़ चुकी थी। लगभग सारे घर जल रहे थे। बस एक राम का घर सुरक्षित था, क्योंकि वो उसके खेत के किनारे ही था और बाकी के घरों से दूर था। राम खाना छोड़कर फ़ौरन लोगों की मदद के लिए दौड़ा। काफ़ी देर बाद आग तो बुझा ली गई, लेकिन गाँव के सारे घर जलकर राख हो चुके थे। सारा सामान, सारा राशन सब कुछ राख बन चुका था।
हिम्मत रखिए आप सब, हम सब मिलकर कुछ ना कुछ ज़रूर कर लेंगे। एक काम करते हैं, विधायक जी के पास चलते हैं, उनसे मदद मांगते हैं। हाँ हाँ ठीक कह रहे हो, चलो चलते हैं।
पूरा गाँव रामावतार विधायक के पास पहुँचा। गाँव के लोगों ने विधायक से अपनी परेशानी बताई तो विधायक ने उन सबको दुत्कार दिया।
चलो अब क्या बस यही काम रह गया है? लापरवाही करो तुम, आग लगाओ तुम और भरपाई करूँ मैं म, मतलब कि सरकार।
गाँव के लोगों को विधायक पर गुस्सा आ रहा था पर वो मजबूर थे और मुँह लटकाकर वहाँ से जाने लगे, तभी विधायक ने राम को आवाज़ लगाई।
अरे राम, यहाँ आओ, इनका चक्कर छोड़ो। अब तुम्हारी फ़सल तो ठीक है ना? हाँ जी, मेरी फ़सल तो बिल्कुल सुरक्षित है। हाँ तो एक काम करो, सोलह रुपए ले लेना भाई, लेकिन अब जल्दी सौदा पक्का करो और सारी मटर यहाँ पहुँचाओ, समझे? विधायक जी माफ़ करो, लेकिन मैं आपसे कोई सौदा नहीं करना चाहता। अच्छा तो क्या करेगा मटर का, है? किसी और को मैं तुझे बेचने नहीं दूँगा। मैं चाहे तालाब में डाल दूँ, पर आपको नहीं दूँगा अपनी मटर।
राम अवतार ने मजबूर गाँव वालों की मदद नहीं की। इस बात से राम बहुत नाराज़ था। उसने विधायक से सौदा करने से साफ़ इनकार कर दिया। फिर घर लौटते हुए उसने गाँव के कई बच्चों को भूख से रोते बिलखते देखा और फिर,
नंदिनी, घर में कितना चावल है?
काफ़ी है वैसे क्यों पूछ रहे हो?
हमारे पास मटर की कोई कमी नहीं है। तुम एक काम करो, मैं कुछ लोगों को साथ लेकर एक बड़ा चूल्हा बनाता हूँ और तुम गाँव की औरतों के साथ मटर पुलाव बनाने की तैयारी करो। सबके लिए, जब तक मेरे घर में मटर और चावल का एक भी दाना है, मेरे गाँव का कोई बच्चा भूख से नहीं रोएगा।
लेकिन फिर हम लोग
अपने बारे में बाद में सोचेंगे नंदिनी, फ़िलहाल गाँव के बारे में सोचना है।
नंदिनी ने इसके बाद कुछ नहीं कहा और खाना बनाने की तैयारी शुरू कर दी। अगले कुछ दिनों तक नंदिनी की रसोई में ढेर सारा मटर पुलाव पकता रहा और गाँव के लोगों की भूख मिटाता रहा।
पूरा गाँव राम और नंदिनी को दुआएँ दे रहा था, लेकिन फिर धीरे धीरे राम के घर चावल और मटर खत्म होने लगे और राम और नंदिनी सोच में पड़ने लगे। तभी एक दोपहर को कुछ ऐसा हुआ जिसकी उम्मीद किसी को नहीं थी।
अरे मुख्यमंत्री साहब, आप मुझ गरीब के घर राम राम साहब। अरे नंदिनी, ओह साहब, आप आप अंदर आइए। नहीं, यहाँ बैठिए यहाँ बैठिए साहब। अरे बस करो भाई, तुम पहले ही बहुत कुछ कर चुके हो। यहाँ जो कुछ हुआ उसके बारे में मुझे सब पता चल चुका है, लेकिन अब किसी को परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। मैंने आदेश दे दिए कलेक्टर साहब सारी व्यवस्था कर देंगे। बहुत बहुत शुक्रिया साहब, अब तो कुछ नहीं चाहिए। चाहिए, हमें चाहिए तुम्हारे जैसे उम्मीदवार जो सच्चे दिल से जनता की सेवा करें। यहाँ के विधायक की सारी पोल पट्टी खुल चुकी है और इस बार के चुनाव में तुम्हें इस इलाके से टिकट देना चाहता हूँ ताकि यहाँ सही मायने में विकास हो सके।
सीएम साहब की बात सुनते ही गाँव के लोग सीएम साहब और राम की जय के नारे लगाने लगे। सीएम भी समझ चुके थे कि अब राम को विधायक बनने से कोई नहीं रोक सकता क्योंकि जनता राम के साथ थी। राम ने भी हाँ कर दी और फिर सीएम साहब के जाने के बाद, सुनिए ना, जब आप विधायक बन जाएँगे तब तो मेरे लिए साड़ी ला देंगे ना?
<laughs> हाँ हाँ, इस बार पक्का।
कड़ाके भरी ठंड में ब्रजेश जंगल में कांपते हुए लकड़ियाँ काट रहा था कि तभी तेज आंधी तूफ़ान चलने लगा और एक बड़ा पेड़ ब्रजेश के ऊपर आ गिरा, जिसके नीचे दबकर ब्रजेश की रीढ़ की हड्डी टूट गई और उसकी मौत हो गई। अपने पीछे वो पत्नी सविता और दो बेटियाँ मालिनी और सानवी को छोड़ गया। लेकिन कुछ दिन बाद ही ज़्यादा चिंता करने के कारण सविता का ब्लड प्रेशर हाई हो गया, जिस कारण उसके सर की नस फट गई और उसकी भी मौत हो गई। मालिनी और सानवी पर तो जैसे दुखों का पहाड़ ही टूट पड़ा। वो दोनों बहनें अनाथ हो गई। सानवी ने अपनी बड़ी बहन मालिनी से कहा, दीदी, अब हमारा क्या होगा? बिना माँ बाबा के हम कैसे रहेंगे? तू चिंता मत कर छोटी, मैं हूँ ना, हम दोनों ही एक दूसरे का सहारा बनेंगे। ऐसे ही कुछ दिन बीत गए। बाहर ठंड बढ़ती जा रही थी। वो दोनों बहनें अपनी झोपड़ी में बैठी रहती। उन दोनों बहनों का जैसे तैसे खाने का गुजारा चल रहा था। एक रोज जब बाहर तेज ठंड थी तो मालिनी और सानवी अपनी झोपड़ी में बैठकर आग ताप रही थी। तभी सानवी ने मालिनी से कहा, दीदी, जब माँ बाबा थे तो कितना मज़ा आता था ना। बाबा सर्दियों में हर हफ़्ते मुर्गी लाते थे और माँ उसका हांडी चिकन बनाती थी। माँ के हाथों के हांडी चिकन खाने की बहुत याद आती है दीदी, कि अब हमें कभी वो नसीब नहीं होगा। होगा मेरी बहन, ज़रूर होगा। वो जंगल वाले अंकल ने कहा था ना कि सरकार बाबा की मौत का कुछ मुआवजा हमें देगी। चल उनसे मिलकर आते हैं। वो दोनों सरकारी अधिकारी के पास जाते हैं।
देखिए, सरकार का कहना है कि ब्रिजेश की मौत प्राकृतिक वजह से हुई है, इसमें डिपार्टमेंट की कोई गलती नहीं, इसलिए उन्होंने तो मुआवजा देने से इनकार कर दिया है। लेकिन तुम लोगों की हालत देखकर हम स्टाफ के लोगों ने मिलकर कुछ पैसा इकट्ठा किया है।
अब ये लो तीस हज़ार रुपए। हम सिर्फ़ तुम्हारी इतनी ही मदद कर सकते हैं।
वो दोनों तीस हज़ार रुपए लेकर घर आ गई, लेकिन उस रात मालिनी को बिल्कुल भी नींद नहीं आई। वो रात भर सोचती रही, ये पैसे एक न एक दिन तो खत्म हो जाएँगे, लेकिन उसके बाद हमारा गुजारा कैसे चलेगा? सोचते सोचते कब उसकी आँख लग गई उसे पता ही नहीं चला। फिर अगले दिन मालिनी बाज़ार से थोड़ा चिकन ले आई और जिस हांडी में उसकी माँ चिकन बनाती थी, उस मिट्टी की हांडी में वो चिकन बनाने लगी। उस दिन उन दोनों ने कई दिनों बाद पेट भरकर खाना खाया। अरे वाह दीदी, आपके हाथों में तो बिल्कुल माँ के हाथों जैसा स्वाद है। बल्कि सच कहूँ तो इसमें तो माँ की बनी चिकन हांडी से भी बढ़कर स्वाद आ रहा है। वाह वाह, इस ठंड में तो आज चिकन हांडी खाने का मज़ा ही आ गया। काश तुम्हारी हांडी चिकन की दुकान होती तो मैं दिन में कई बार खाती। उसकी ये बात सुनकर मालिनी को एक आइडिया आया और उसने ज़रूरी सामान खरीदा। फिर ठेला लगाकर हांडी चिकन बेचने लग गई। आइए आइए, स्वादिष्ट हांडी चिकन खाइए।
अरे वाह बच्चों, तुमने भी काम शुरू कर दिया। बढ़िया है बढ़िया है। वैसे कितने की है ये प्लेट?
हाँ काका, घर चलाने के लिए कुछ तो करना ही पड़ेगा ना। चालीस रुपए का है हांडी चिकन, लगा दूँ?
हाँ हाँ ज़रूर ज़रूर। वाह भाई वाह, क्या बात है, क्या स्वाद है इसमें।
ऐसे ही दोनों बहनें भरी ठंड में सारा दिन खड़े रहकर हांडी चिकन बनाती। उनकी कमाई थोड़ी बहुत हो ही जाया करती। ऐसे ही एक रोज उनके ठेले पर एक आदमी आया। उसने जब उनके हांडी चिकन का स्वाद चखा तो उसने दोनों बहनों को अपने होटल में हांडी चिकन बनाने के लिए कहा।
आ, मेरे होटल में ये हांडी चिकन बनाओगी तो इसके मैं तुम दोनों को अच्छे दाम दूँगा।
ये सुनकर दोनों बहनें बहुत खुश हुई और वो उसके होटल में काम करने लगी, जहाँ उन्हें अच्छे खासे पैसे मिलने लगे। फिर धीरे धीरे पैसे जमा करके उन्होंने खुद का ही रेस्टोरेंट खोल लिया, जहाँ उन्हें और भी अच्छी कमाई होने लगी और अब दोनों बहनों की गरीबी पूरी तरह दूर हो गई।